जय महाकाली मित्रों। मित्रों, आज मैं आपको एक वशीकरण मंत्र साधना देने जा रहा हूँ, जिसे करके आप बहुत ज़्यादा आराम पा सकते हैं। अगर पति पत्नी के बीच में अनबन है, पति पत्नी के बीच में कोई तीसरा आ गया है, या दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा कलेश होता है, या पत्नी छोड़कर मायके चली गई है, और ये जो मंत्र है, मंत्र सिर्फ पुरुषों के लिए है, स्त्री इसका बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करे, स्त्री इस मंत्र से दूर ही रहे। ये जो मंत्र है सिर्फ पुरुषों के लिए है। 1 दिन की साधना है, आने वाली जो अमावस्या है उस दिन की ये साधना है। इस वीडियो में मैं आपको पूर्ण रूप से जानकारी दे दूंगा, ताकि जब भी आप करने बैठें तो आपको पूरी जानकारी हो और आपसे कोई गलती ना हो। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। अपने घर में अमावस्या वाले दिन एकांत जगह देखनी है आपको, और एक आसन पे विराजमान होकर सर पर कपड़ा रखकर आपको इस मंत्र का जप करना है। आप जब भी बैठेंगे तो आपका मुख जो है पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए। आपको शिव परिवार की फ़ोटो लगानी है। पूर्व दिशा की तरफ जो दीवार है उस दीवार पर फ़ोटो लगानी है शिव परिवार की, और शिव परिवार को देखते हुए आपको इस मंत्र का 21 माला का जप करना है। इस साधना को कोई भी व्यक्ति नहीं कर सकता, जिसके पास गुरु है सिर्फ वही इस साधना को करे, और जिसके पास गुरु नहीं है वो पहले गुरु बनाए उसके बाद ही इस साधना को करे, क्योंकि ये साधना जो है, इस साधना में बहुत ही ज़्यादा प्रचंड वेग से शक्तियाँ आती हैं, और इसमें कोई आसपास जब आप जप करने बैठेंगे और जप करते करते आपको ऐसा लगेगा कि कोई आपके पास है, तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि जिसके पास गुरु है वही इस साधना को करे, क्योंकि इसमें शक्तियों का आना जाना शुरू हो जाता है, और ऐसा भी आपको लग सकता है कि आपके पास कोई अघोरी खड़ा हुआ है, तो इसलिए जिसके पास गुरु है वही इस साधना को करे, अन्यथा ना करे। आपको इसमें पूजा पाठ करने की ज़रूरत नहीं है, धूप दीप जलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तो आपको सिर्फ इसमें जप ही करना है, इसके अतिरिक्त आपको और कुछ भी नहीं करना, ठीक है ना। 21 माला का इस मंत्र का जप करना है, और साधना के दौरान आपको कुछ भी नहीं खाना है, पानी भी नहीं पीना है जब तक अमावस्या चलेगी। आप अमावस्या का टाइम देख लेना कब से लेके कब तक है, कुछ भी खाना पीना नहीं है आपको, बिल्कुल भी नहीं खाना। एक माला श्री गणेश की करनी है आपको, और एक माला गुरु मंत्र की करनी है। सुरक्षा कवच लगाना मत भूलना। 3 पाठ चंडी कवच के करने हैं आपको। इसके पश्चात हाथ में जल और अक्षत लेके आपको संकल्प करना है कि हे महादेव शिव शंकर, महादेव शिव शंभू, मैं जो आपकी ये 21 माला का जप करने जा रहा हूँ, आपकी जो साधना करने जा रहा हूँ, इसमें मुझे सफलता का आशीर्वाद दें, और जो मैं जप कर रहा हूँ इस मंत्र को मेरे लिए सिद्ध करें और इसकी सारी ऊर्जा मुझे प्राप्त हो। ऐसा कह के जल हाथ से ज़मीन पर छोड़ देना है।
इस मंत्र का आपको 21 माला का जप करना है। मूल मंत्र सुन लो, मंत्र क्या है, मंत्र मैं आपको वीडियो में लिखित रूप में भी दे दूंगा और मुंह से बोल के भी बता दूंगा। तो मंत्र सुन लो, ओम मोम ड्रोम, इस मंत्र का जप करना है। और ध्यान रहे आपको पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य में रहना है। जो आपने शिव परिवार की फ़ोटो लगा रखी है, उस शिव परिवार की फ़ोटो को देखते हुए, त्रटक करते हुए आपको इस मंत्र का जप करना है। 21 माला जप करने के बाद आपको प्रार्थना करनी है कि हे भगवान शिव शंकर महादेव शिव शंभू, जो भी मैंने आपका मंत्र जप करा है, इस मंत्र में अगर मेरे से कोई भी गलती हुई हो तो मैं अज्ञानी बालक आपकी शरण में बैठा हुआ हूँ, वो सब आपके आशीर्वाद से क्षमा हो जाए और मुझे आपका आशीर्वाद प्राप्त हो, ऐसा कह के क्षमा याचना करनी है। अब इस मंत्र का इस्तेमाल सुन लो। इस्तेमाल आपको कैसे करना है, 3 दिन का इसका प्रयोग होगा आपका। 5 माला का आपको इसका जप करना है त्रटक करते हुए, जिसका भी आपको वशीकरण करना है उसकी फोटो लगानी है सामने, और उस फोटो को देखते हुए त्रटक करते हुए इस मंत्र का आपको 5 माला का जप करना है 3 दिन तक लगातार। 5 माला जप करने के बाद आपको प्रार्थना करनी है कि हे भगवान शिव शंकर महादेव शिव शंभू, जो मैंने 5 माला का जप करा है इसकी सारी ऊर्जा अमुक व्यक्ति के पास जाए और इसका मेरे लिए वशीकरण करें तुरंत। ऐसी आपको प्रार्थना करनी है भगवान शिव से। 3 दिन में ही आप देखेंगे कोई व्यक्ति आपसे अगर दूर है तो उसका फ़ोन आना आपके पास चालू हो जाएगा, उसका पूरा दिल दिमाग आपकी तरफ आकर्षित हो जाएगा और आपको फ़ोन करेगा, आपसे बात करने की कोशिश करेगा, आप उसको बेचैनी होनी शुरू हो जाएगी, आपसे मिलने को तरसेगा, आपसे बात करने को तरसेगा। अगर उसके पास फ़ोन है तो उसका फ़ोन आना शुरू हो जाएगा आपके पास। 3 दिन के पश्चात आपको इस मंत्र की एक माला रेगुलर जप करते रहना है ताकि इसकी ऊर्जा आपके पास बनी रहे। आगे फ्यूचर में आपको अगर इसकी ज़रूरत पड़े, किसी के वशीकरण की ज़रूरत पड़े तो आपके लिए इसकी ऊर्जा तुरंत कार्य करे। सिर्फ ये 3 दिन का प्रयोग दोबारा दोहरा देना, आपके लिए ये मंत्र तुरंत कार्य करने लग जाएगा। इस दौरान आपको पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य में रहना है, मानसिक ब्रह्मचर्य भी आपका होना चाहिए। इसके अतिरिक्त आपको और कुछ भी नहीं करना। एक बात का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखना, इस मंत्र का अगर गलत इस्तेमाल करते हैं आप किसी के ऊपर तो बाद में आपको भी बहुत ज़्यादा पछताना पड़ेगा, क्योंकि इस मंत्र की ऊर्जा बहुत ही ज़्यादा तीव्र है और ये भगवान शिवशंकर महादेव शिव शंभू और माता पार्वती का मूल मंत्र है। और अगर इसका आप गलत इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पछताना पड़ेगा बाद में, क्योंकि इंसान जैसा कर्म करता है वैसा ही उसको मिलता है, वैसा ही उसको प्राप्त होता है। इससे आपके कर्म भी गलत होंगे, आपकी जो पूजा पाठ की शक्ति है वो भी नष्ट हो जाएगी।
तो इसीलिए मैं पहले से ही बता देता हूँ, अगर आप इसका किसी के ऊपर गलत इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा पछताना पड़ेगा। इसीलिए अपने भले के लिए इस्तेमाल करें और अगर किसी और के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके भी भले के लिए इस्तेमाल करें, कभी भी गलत इस्तेमाल इसका नहीं करना है। तो मैंने आपको वार्निंग दे दी है, आशा करता हूँ आप इसे पूर्ण रूप से समझेंगे और आशा करता हूँ आपको जानकारी भी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाली, जय महाकाली।